Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. I am your teacher Shilpi Tiwari और आज पढ़ेंगे general knowledge का new topic wild winds make storms. What do you mean by wild winds? Wild winds का मतलब होता है चिल्ड्रन हवाएँ, लेकिन हवाएँ बहुत तेज, और जब बहुत तेज हवाएँ होती हैं चिल्ड्रन तो बना देती हैं स्टॉर्म्स, माने के तूफान। Okay, so children wild winds को हम hurricane के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? We also call wild winds children hurricane. Okay, always remember कि कोई आपसे पूछता है कि wild winds क्या होता है, so it is also known as hurricane. So children, जब बहुत तेज हवाएँ होती हैं तो आपको कभी आसमान में डर सा लगने लगता है, कैसे हर जगह अंधेरा छा जाता है, पेड़ लगते हैं मानो कि गिर ही जाएँगे, सारा सामान, सारी छत इस तरह से आवाज़ करने लगती है, खूब सारी चीज़ें यहाँ वहाँ फेंकने लगती हैं। सो चिल्ड्रन, इसका मतलब ये होता है कि स्टॉर्म आ गया है, तूफान आ गया है। And that is why children it is here given wild winds make storms, माने के खूब तेज हवाएँ, जंगली हवाएँ, माने के खूब खतरनाक हवाएँ क्या बना देती हैं? स्टॉर्म्स बना देती हैं। So children, in this chapter we are going to learn about the storms, winds and monsoon. Yes children, क्योंकि monsoon माने कि रेनफॉल में सबसे बड़ा हाथ होता है विंड्स का। अब आप बोलोगे रेनफॉल में तो बारिश होती है, हवाओं का क्या काम? सो चिल्ड्रन यस, अगर हवाएँ नहीं होंगी, अगर विंड नहीं होगा तो मान लो कि उस साल रेन्स भी नहीं होंगे। यस, किसी भी कंट्री में किसी भी जगह पे rainfall is completely dependent on winds children, and that is why आपने सुना होगा न्यूज़ में कि कहा जाता है कि वहाँ पे हवाओं का रुख बदल रहा है, वहाँ पे हवाओं का कुछ बहुत ज़ोर ज़ोर से कुछ धू-, भूचाल मच रहा है, मतलब now the time is coming that your monsoon is arriving. Okay, कैसे होता है, किस तरह से होता है, वो सब हम डिस्कस करेंगे अभी। लेकिन children we are going to learn about the monsoon first. Monsoon माने कि रेनी सीजन। ओके, जब खूब सारी बारिश होने लगती है, झमाझम झमाझम, और मन करता है खाने का पकौड़े भजिया, और हर जगह आपको सिर्फ दिखता है पानी पानी पानी, तो समझ जाना कि आपके शहर में हो चुका है monsoon. Okay, so children, that means rainfall. In the picture you can see how cars are on the road. आधी कारें तो पानी में समा चुकी हैं, इतना वाटर लॉग है चिल्ड्रन, क्योंकि प्रॉपर पानी का पैसेज नहीं है कि पानी निकल जाए, इसलिए वो सारा पानी रोड्स पे ही जमा होता रहता है।
फिर प्रॉब्लम होती है इन बेचारी गाड़ियों को कि वो कैसे क्रॉस करें, क्योंकि चिल्ड्रन आपको पता है कि ज़्यादा अगर पानी बढ़ गया तो दिक्कत होगी गाड़ियों को, इंजन हो जाएगा सीज। यस चिल्ड्रन, तो पानी के मज़े तो हम बहुत लेते हैं, लेकिन हमने पानी के जाने का कोई प्रबंध ही नहीं किया है। So many problems in different different parts of the cities children, जहाँ पे सुनते हैं कि पानी भर गया, पानी नहीं निकल पा रहा है, पानी जमा है। सो चिल्ड्रन, monsoon तो आता ही है, खुशखबरी भी लाता है, लेकिन साथ में लाता है वाटर लॉगिंग की समस्या। ओके चिल्ड्रन, सो बात करते हैं अपने टॉपिक की, टॉपिक से नहीं बढ़ते कहीं और। सो चिल्ड्रन, monsoon, जैसे कि मैंने कहा कि monsoon को लाने में भी विंड्स बहुत बहुत काम करता है। कैसे करता है? You can see here, heavy rain falls in India for about 4 months. So children, yes, हमारी कंट्री में there are different different types of seasons, आपको तो पता ही होंगे, summer season, rainy season, winter season, and then there are spring, there is autumn, बहुत सारे सीजन्स होते हैं हमारी कंट्री में चिल्ड्रन। लेकिन चिल्ड्रन, जो हमारी कंट्री में रेनी सीजन होता है that is for 4 months. Can you see here, it is for 4 months starting from June, July, August and September. September खत्म होते होते तक monsoon हमें अलविदा कह देता है। सो चिल्ड्रन, बेसिकली हमारी कंट्री में जो monsoon आता है that is for 4 months. Okay, it is called the monsoon. और तब सुना होगा, अरे सावन आ गया, monsoon आ गया, रेनी सीजन आ गया, and everyone gets so happy, specially the farmers of our country, क्योंकि चिल्ड्रन हमारी कंट्री के जो फार्मर्स हैं वो रेनी सीजन पे डिपेंडेंट रहते हैं। उन्होंने क्रॉप्स लगाई होती है और वो सोचते हैं कि पानी बरसेगा तो उनके क्रॉप्स को क्या मिलेगा, पानी मिलेगा और वो अच्छे से ग्रो करेंगे। ओके चिल्ड्रन, तो रेन सीजन जब आता है तो सबके मुंह में खुशियाँ लाता है। The rain is needed. Yes, we need rain, children. कभी भी ये नहीं सोचना कि अगर बरसात नहीं हुई तो क्या हुआ, कोई बात नहीं। नो चिल्ड्रन, जिस साल बरसात नहीं होती है उस साल बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। हमने तो पढ़ा ही है कि हमारे पूरे वर्ल्ड में, माने कि प्लैनेट अर्थ में बहुत कम होता है पानी विच इज़ एक्चुअली यूजेबल, जिसे हम यूज़ कर सकते हैं। बाकी जो पानी होता है चिल्ड्रन वो होता है सलाइन वाटर, माने कि सॉल्टी वाटर, जिसका कोई काम नहीं होता। तो एंड चिल्ड्रन, सबसे ज़्यादा जो हम पानी के लिए डिपेंडेंट होते हैं वो होते हैं रेनफॉल पर। अब अगर सोचो कि किसी साल अगर बारिश नहीं हुई तो सारी चीज़ों का बंटाधार हो जाएगा, क्रॉप्स नहीं ग्रो करेंगे, आपको पानी पीने के लिए अच्छा पानी नहीं मिलेगा, आपके लेक्स, पॉन्ड्स, रिवर सब सूख जाएंगे। तो आप सोचो चिल्ड्रन कैसे आप आराम से रह पाएंगे। Okay, and that is why it is written here, the rain is needed.
It helps crops grow, it provides water. Okay, so children, आप खुद ही सोचिए कि आपको अगर दुनिया में रहना है, if you want to stay healthy, आपको क्या चाहिए? You need food to eat. So children, अगर रेनी सीजन ही नहीं होगा तो how will our farmers grow crops? क्योंकि हमारे फार्मर्स तो रेनफॉल पर डिपेंडेंट रहते हैं। तो चिल्ड्रन, इसलिए हमेशा हमें यही मनाना है कि हर साल बहुत अच्छे से monsoon आए, खूब अच्छे से बरसात हो, ताकि हमारे देश की, हमारे वर्ल्ड की रिवर, लेक सब भरे रहे और हमारे क्रॉप्स को भरपूर पानी मिले। ओके चिल्ड्रन, तो क्या बात थी कि monsoon जो हमारी कंट्री में होता है that is for 4 months and we need water because water is needed, water is needed to grow crops. Okay children, then next है winds cause the monsoon. So as I already told you children, monsoon आने का सबसे बड़ा हाथ किसका होता है? Winds का, हवाओं का। Winds ही हैं जो monsoon को लाते हैं children. Wet winds blow off the ocean. कैसे होता है अब आप सुनिए। ओशन क्या होता है चिल्ड्रन? जैसे कि आपने इंडियन ओशन सुना होगा, पैसिफिक ओशन सुना होगा, ठीक है। तो चिल्ड्रन जो ये सागर होते हैं ये क्या करते हैं, इनके ऊपर से चिल्ड्रन वेट विंड्स ब्लो करती है, माने कि उठती है। वेट विंड्स मतलब ह्यूमिड से भरी हुई हवाएँ ऊपर उठती है। They hit hot air from the mountains. और चिल्ड्रन जो पहाड़ों पे, ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पे जो ये hot air चल रही है, तो चिल्ड्रन जो ओशन में से वेट विंड निकली है, मान लो this is your ocean children, okay, this is your Indian Ocean. एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, this is your Indian Ocean children, और इसके अंदर से वेट विंड निकल रही, ब्लो ऑफ कर रही है, मतलब निकल रही है। अब चिल्ड्रन जब ये वेट विंड जो है ये वाली hot air से हिट करती है, मतलब टकराती है, when they hit hot air from the mountains this forms storms. और चिल्ड्रन जब ये हवाएँ यहाँ से वेट हवा निकल रही है, कहाँ से? ओशन से, और यहाँ से hot air निकल रही है, कहाँ से? माउंटेन से। जब ये hot air और ये वेट एयर दोनों एक दूसरे को हिट करते हैं चिल्ड्रन, तो बनता है स्टॉर्म्स, माने के तूफान। ओके चिल्ड्रन, तो तूफान कैसे आता है अब आपको समझ में आया कि जब समुद्र में से, सागर में से वेट एयर जो होती है वो ब्लो ऑफ करती है और माउंटेन्स में जो hot air उड़ रही है, दोनों जब एक दूसरे को हिट करते हैं चिल्ड्रन, तो बनता है तूफान, बनता है storms. And that is why the chapter is wild winds make storms. Okay, Now what is there? In India, 8 of every 10 drops of rain fall during the monsoon. So children, हमारी कंट्री इंडिया में जो 10 ड्रॉप्स होते हैं रेन के वो फॉल करते हैं, उसमें से आठ, 8 every 10 drops of rain fall during the monsoon. ठीक है, 10 ड्रॉप्स में से 8 जो होते हैं चिल्ड्रन वो रेन क्या होती है, फॉल होती है हमारी कंट्री इंडिया में। तो ध्यान रखना, टेन, 10 ड्रॉप्स में से 8 ड्रॉप्स जो होता है वो रेन फॉल हो जाती है हमारी कंट्री इंडिया में children. Okay, now a storm forms over warm wet water in the ocean. अब चिल्ड्रन जो स्टॉर्म है, a storm forms over warm water in the ocean. जो स्टॉर्म बना चिल्ड्रन वो क्या करता है, वो फिर वार्म वाटर में ओशन के ऊपर पे जाके चलने लगता है। स्टॉर्म माने के कैसा, आप देख सकते हो कैसा आया है, चक्रवात। इसका हिंदी क्या होता है, चक्रवात होता है स्टॉर्म का। अब आपने स्टॉर्म तो बना दिया, wild winds ने स्टॉर्म बना दिया। अब जो स्टॉर्म होता है चिल्ड्रन वो ओशन पे क्या करता है, उसके ऊपर पे आने लगता है, उड़ने लगता है। It is bigger than many countries. And children ये इतना बड़ा तूफान होता है, इतना बड़ा स्टॉर्म होता है कि किसी कंट्री के साइज से बड़ा होता है। It is bigger than any countries. It looks like a pinwheel. It looks like a pinwheel, children, like this. It looks like a pinwheel. जब स्टॉर्म आता है, so it looks like this, children, in the water. अब आपने स्टॉर्म तो प्रोड्यूस कर दिया, wild winds ने स्टॉर्म प्रोड्यूस किया, and that storm is on the ocean, children, and it looks like a pinwheel. और वो ऐसा ऐसा घूम रहा है और इतने बड़े साइज का है कि किसी कंट्री के साइज को मात दे दे। Okay, it is called a tropical cyclone. और जब इस तरह का पिन व्हील बन जाता है children, then it forms tropical cyclone. Okay, this is tropical cyclone. When the storm takes the shape of pinwheel, that means it is tropical cyclone. It is a dangerous storm. और चिल्ड्रन ये बहुत ही खतरनाक तूफान होता है tropical cyclone. अगर आप सुन रहे हो कि tropical cyclone आ रहा है किसी कंट्री में, that means it is very very dangerous storm children. Okay, तो आप समझे कि कैसे स्टॉर्म्स बन रहे हैं। आपके जो ओशन के ऊपर वेट एयर है वो उड़ रही है और माउंटेन्स के ऊपर जो hot air है उन दोनों जब टकराते हैं तो क्या बनता है चिल्ड्रन, स्टॉर्म्स बनते हैं। और जब ये स्टॉर्म्स चिल्ड्रन ओशन के ऊपर आके खूब खतरनाक तरीके से उड़ने लगते हैं, घूमने लगते हैं, then they take the shape of pinwheel.
And then it becomes tropical cyclone. And yes children, tropical cyclone is very very dangerous. ये तबाही मचा सकती है किसी भी कंट्री में, इधर उधर सारी चीज़ें कर सकती हैं, कुछ भी कर सकती हैं, बहुत सारा ह्यूमन लॉस हो सकता है, प्रॉपर्टी लॉस हो सकता है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि विद इन 10 सेकेंड्स में tropical cyclone कितना कुछ लॉस कर सकता है। Okay, so this is the shape like a pinwheel children, and it is taking the form of tropical cyclone. Okay, then what is there? The center of a cyclone is called the eye. So children, pinwheel का जो center होता है उसको हम कहते हैं eye. The center of the cyclone is called eye children. ठीक है, तो आपको समझ में आया कि कोई भी cyclone का जो center होता है that is known as eye. The eye is calm and clear children. तो जो बीच का जो पार्ट होता है cyclone का चिल्ड्रन बहुत शांत होता है और क्लियर होता है। It is calm and clear. The area outside the eye is the eye wall. और चिल्ड्रन ये जो आई के बाहर के जो एरिया है इसको कहते हैं आई वॉल। क्या कहते हैं? Eye wall. सेंटर जो है cyclone का उसको तो हम समझते हैं क्या कहते हैं, आई कहते हैं, लेकिन जो आई के बाहर का जो एरिया है that is wall is known as eye wall. The eye wall and arms are stormy. And children, ये जो बाहर के एरियाज होते हैं आई वॉल, चिल्ड्रन ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं, बहुत आतंक फैलाने वाले स्टॉर्म्स होते हैं। अंदर तो बहुत शांति है, अंदर इट इज काम, बट जैसे जैसे ये आई वॉल बढ़ता है, अपने आर्म्स फैलाता है, चिल्ड्रन ये सबसे बहुत ज़्यादा डेंजरस होते हैं, ये तबाही मचा देते हैं। ओके, तो अंडरस्टूड अबाउट स्टॉर्म्स, कैसे ये तूफान बनते हैं। Wild winds make storms. पहले तो चिल्ड्रन विंड्स monsoon लाने में मदद करता है, दूसरा चिल्ड्रन अगर बहुत ज़्यादा विंड्स आ गए तो ये ले आते हैं तूफान। और तूफान भी कौन सा वाला? tropical cyclone, जो वैसे ही बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। Okay, so understood the chapter wild winds make storms and important important points भी आप समझ गए कि आई क्या होता है, आई वॉल क्या होता है, पिन व्हील क्या होता है। ये सारे टर्म्स cyclone से रिलेटेड हैं children. You will need to understand that क्या होता है, आई सेंटर होता है cyclone का, काम होता है। Outside the eye is known as eye wall and it is yes stormy. और जो शेप होता है चिल्ड्रन cyclone का वो कैसा होता है, पिन व्हील होता है, and the example is in front of you. Okay children, So this was the chapter Wild Winds Make Storms. I hope you have enjoyed the session, क्योंकि आपने ये cyclone शब्द तो बहुत सुना होगा, विंड्स भी सुना होगा, लेकिन आप ये नहीं जानते कि cyclone बनता कैसे था। ओके, तो आज के बाद आपको समझ में आ गया है कि ये साइक्लोन्स हमारे विंड्स ही लाते हैं और कैसे लाते हैं। जब वेट विंड्स और hot air माउंटेन्स के टकराते हैं तो ये cyclone जैसी स्थिति बना देते हैं। ओके चिल्ड्रन, अब एक एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको magnet brains के वीडियोस देखना होता है, जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है W W W dot magnet brains dot com. उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगे classes. Now for example you are in class 2, click class 2। उसके बाद आपके सारे टीचर्स विद देयर सब्जेक्ट्स आपको दिखेंगे। अब आप मान लीजिए आप GK पढ़ना चाहते हैं, आप GK वॉच नाउ दबाएंगे। उसके बाद आपके सारे चैप्टर वाइज वीडियोस आपके सामने होंगे। आपको जो भी वीडियो प्ले करना है करिए और video will start. Okay, so ये था आपका chapter wild winds make storms. Next video में इसी चैप्टर ही करेंगे एक्सरसाइज। तब तक के लिए magnet brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है, क्योंकि magnet brains देता है kindergarten to grade 12 free videos and free education. Thank you.